असलामुलेकम दोस्तों HTML जहेंने पेरें सिंधी लेक्चर में तावा सबनी के खुशा मतीच चाहूं था इन अ कंप्लीट कोर्स में सबगां वद्धी का मुझो फोकस फ्रेक्टिकल ते रहां दो राधर देन थियोरी आउँ एक्सपेक्ट करनों तो थावा थे लिटी का नॉलेज पान गूगल तावा सर्च करें असल करना रहना जेके अंडर्स्टेंड करना हैं मुक्तलिफ प्रोग्रामिक लेंग्वेजिस खे कंप्यूटर जी दुन्या में काफी सारा एडिटर्स अवैलेबल आहें जन्मा मशाओर आहें एटम, सब्लाइम, नोटपेड, प्लस प्लस, नोटपेड या व्येस कोड व्येस कोड एक इंडस्ट्री स्टंडर्ड एडिटर आहें जहेंके इंडस्ट्री में तमाम घुणों इस्तवाल के भी दुआ हैं जहें करें आऊं पंजी कम्प्लीट कोडिंग जे अंदर व्येस कोड के यूज़ कन्दस इनने की सबगा वरी खुसूसियत यहा हैं तो इनने जहें अंदर काफी एक्स्टेंशन्स अवैलेबल आहें जिके कोडिंग के इजी कन्दिवा हैं आएं अननेसेसरी मिस्टेक्स के अवाइड करना में मदद नी नहीं व्येस कोड के डाउनलोड करना जे लाएं तमा इनने दिननल वेबसाइट ते क्लिक कना उननका पो पांजे अपरेटिंग सिस्टम जे मुताबिक व्येस कोड जो सेटप डाउनलोड करे वठंदा फ्र एक्जामपल इनन वेबसाइट ते तमा के विंडोस जे लाएं लिनेक्स जे लाएं मेक ऑपरेटिंग सिस्टम जे लाएं वी एस कोड जो सेटप डिननला हैं हिकता फो तमा जो वी एस कोड इंस्टाल थी वजे ता उननका पो तमा के कुछ एक्स्टेंशन्स इंस्टाल करने पांदिव extensions के install करने जिला है तांवाan cube तर क्लिक कनदा और उननका हम पो life server जी extension के download & install करे वठ आढ आजो पेरें HTML जो code run करने जिला है सब का पेरें तांवां एकड़ो folder open कनदा folder के open करने जिला तांवां पेरें file ते क्लिक कनदा उननका हम पो open folder ते क्लिक कनदा आएड नमूने से तवाँ के कडि विंडो जरींदी जया इमार तवाँ पाँ जो फोल्डर करें बटना इन वक्त आउं HTML जो फोल्डर ठाय रख्यू आए जया इंके सेलेक्ट करें याँ पे हो हान तवाँ के नज़र इन दो तवाँ HTML जे फोल्डर जे अंदर आया इना फाइल चे टेप में आउन नहीं फाइल करना चला है इना प्लस चे आइकन ते क्लिक कन्दश उनने का आप पाज़ फाइल जो नालो लिखन्दश फोर एक्जमपल इंडेक्स.html डाट का पोवार अलफाज डिफाइन करन था तो हीना फाइल जो फार्मेट के डवाए एहना फाइल जो फार्मेट html आ है html जो फाइल जो अंदर html जो फाइल जो अंदर html जो गोडिंग स्टार्ट करना का पे जहां तावा लिखनदा आ है हो doc type html with exclamation mark जो इस इस डिफाइन कर दिया है document type के html जो कोडिंग में तावाँ के less than and greater than जो sign हूँ आम जो आम नजरीं दियू हर एलेमेंट जो start less than and greater than जो sign सांदीन हूँ है ही इकोड़ो basic structure आ है html जो जेन जे अंदर सबका पे रहा असा html जो starting tag and ending tag लिख्यो आ है एहना में तावाँ के नजरीं दो ता html जे starting and ending tag में ही का slash जो फरका है एह उनका हम पो इनजे अंदर तावाँ के बाब्या element नजरीं दा जे हैट and body एह सागी नमूने सा हैट and body जो भी starting and ending tag आ है ये बाई tag या elements html जा child elements सब रहेंगा है चाकर जो ये html जे starting and ending tag जे विचा में आ है पर हैट and body sibling elements सब रहेंगा है इनने structure में तावाँ दसन दा ता हैट and body हिकबे साँ गद गद भी ठला है नके हिकबे जे अंदर जेह जे करे ये बाई siblings सब रहेंगा ये एठे ही नमूने साँ html इनन जो parent elements सब रहेंगा है हैट element के हैट element के हैट element के इंसानी brain सान इस पर तर भी नीवी दिया है बॉड़ी जो वो main area है जेह जे अंदर असान सा जो structure डिफाइन करना है ये हैं पे website जे page जो पूरो html जो structure elements और tag शाँ भरल हुंदो है हर element जो tray हिस्सा हुंदा है या ये खनी चावाँ तो mostly जेके भी elements आया उनने जा tray हिस्सा हुंदा है हर element जो हिक्डो starting tag उनना जो content आया उनना जो ending tag हुंदो आया content वाश या है जेका visible थी नी आया है web browser तें जेके tags आया हुए define करना हैं तो उनना जी visibility किये हुंदी for example अगर तमा लिखोता hello how are you ये जो content div में enclosed करना तो तमा के element left aligned नजरींदो गड़ो गड़ इनन जी font size 16 pixels हुंदी ये अखर नॉर्वल size में तम आगे नजरींदा HTML जे अंदर कुछ adhub elements हुंदा आया जिन जो starting हुंदो आये पर उनन जो ना ending हुंदी आये इनन उनन जो content हुंदो आये इन टेक्स के ऐसा self-closing text रहिंदाए इन example जे अंदर तमा के नजरींदो HTML जे head section जे अंदर इकड़ो title जो new element इंट्रोड्यूज कराए वेवा एं title जे अंदर लिख्यो वेवा है this is my new website left side का आउं coding का ही आए और right side का आउं browser के open का हुआ है आउं browser जे मत्ये tape में तमा के इहा वारी शे लिख्यल नजरींदी हालांके web page बागी studio तमा जो empty आए body जे tag जे अंदर या body जे element जे अंदर आउं एकड़ो new element आई वाए div जो जनती अंदर लिख्यो आए my first page आई यो content तमा के browser जे अंदर लिख्या नजरींदो h1 खा h6 ताहिं जेके element सुनाएं वे heading elements आप रही नाएं for example अगर आउं body जे अंदर 6 element हायां तो आई उनने जे अंदर लिख्यां तो this is heading 1, heading 2, 3, 4, 5, 6 आई पहरें के h1 सा start करयां तो या in close करयां तो आए आखरी के h6 सा या h6 में in close करयां तो तमा के वाज़े फरक नजरींदो तक content पहरें काफी वड़ो आए उनका पो थोड़ो नंडो उनका पो थोड़ो नंडो वींदे वींदे h6 तमा के सबका नंडो नजरींदो So h1, h2, h3, h4, h5 and h6 define करना हैं तक को भी content केडी size में केडी तरह सा नजर अचन का पे एलिमेंट्स चाप बंबेजोर टाइपस हैं एकड़ा हैं block level elements आएं ब्लॉक लेवल elements आएं इनलाइन elements यह रहें जके तवाँ h1 खा वाटी h6 ताए elements डिठा या जको div element डिठो यह block level elements और रहें दाएं इनने का इलावा भी काफी यह elements आएं जके block level आएं course में जीए जीए सा गया वदना वीनदा से तवाँ के यह block level elements आऊं बुदाएं दो रहें दिस हिते example जे अंदर तवाँ के यह block level elements नजरीं दा हिकड़ो P जो को paragraph सब रहें दो आएं विए आर्टिकल ब्लॉक लेवल elements ब्राउजर जी complete width के occupy कंदा हैं जेकर ने कोडिंग जे अंदर तमाब ब्लॉक लेवल element सेम लाइन ते भी लिखो था ब्राउजर ते उए तमाँ के अलग-अलग लाइन ते नजरीं दा जा जेकर ब्लॉक लेवल element पान ता गड़ के बे-अलिमेंट ते बे-अलिमेंट के सागी लाइन में वेहर नाए रीदो अनलाइक इन-लाइन elements इन-लाइन elements सिर्फ ओत्री widths occupy कंदा हैं जेतरो उन जे अंदर content आहें जेकर बे-इन-लाइन elements असा coding जे अंदर गड़ो गड़ लिखूं था या इवन हिकबे जे हेठाब लिखूं था VS code जे अंदर तो ब्राउजर में वे तमाँ के सेम लाइन ते नजरीं दा इन-लाइन elements जा example आयन Spain, Inka, Input, Button and etc. जे आप पिर मो So, हिन example में तमाँ के नजरीं दो, ताम सबगां पे रहां body जे अंदर H1 जो element आयो है H1 हेकड़ो block level element आये उनकाँ पो आऊं हेकड़ो self-containing tag लिख्यो आये HR जो HR लिखन सा ही यह ते तमाँ के line नजर आज़े पई horizontal rule उनकाँ पो H2 जेको block level element आये H3 जेको block level element आये इनन बिनी के coding चे अंदर आऊं हिकड़ी line ते mention कए हो आये पर अब कोई भी चड़े तमाँ ब्राउजर में मीदा तमाँ के यह बई अलग-अलग line ते नजरींदा चाज़े काँ block level element entire width के occupy कंदा आये जो नहीं के element entire width occupy करे वठंदो आये तो उते जगह ही को न बचंदी आये जो view element रही सके तेन जे करे next element हमेशा हे ठांगाय स्टार्ट थीन दो आये पर जेकरे ऐसा inline element ते चाओ जीए span 1 and then एकड़ो view element span 2 coding चे अंदर आऊं अलग-अलग line ते लिखा हां वह यह by element तमांगे हिकड़ी यह line ते नजर रहे चलना within browser सो ही area मुझो browser जो आये के तमांगे ते नजर भी नो यह chrome browser open थेल आये जिते लिखेल आये document आये यह document हितना का title खाहा है जिते text लगल आये आये इनन text के ऐसा आया हली करे पढ़ना रहाना से उनना काँपो आऊं लिख्यो आये p-element-im-paragraph tag आये p-element इकड़ ब्लॉक-level element हुंदो आये तेंजे करे यह तमांगे span वार elements जे हेठा नजर रहेंदो